देश में बढ़ती महंगाई के खिलाब जोरदार परदर्सन कटिहार में देखने को मिला है आपको बता दे लगातार देश में बढ़ रहे डीजल, पेट्रोल और रसोई, गैस के कीमतों में उच्छाल के बाद कॉंग्रेस अलपसंक्यक समुदाय के जिलाद्यक्ष इजहार अली के नेत्रित में कटिहार में बड़ा हंगामा देखने को मिला सेक्रो की संक्या में कॉंग्रेस दल के कारिकरता सरक पर उतर गए और उन्होंने सरकार के खिलाब जमकर नारेबाजी की इस दौरान नितीश कुमार और केंदर सरकार को भी उन्होंने खरी खोटी सुनाई क्या कुछ प्रकार देश में महंगाई चरम सिमेप है रोजाना एक रुपया आठना पेट्रोल में बिर्धी की जा रही है आप लोगों ने देखा होगी एक सो साथ रुपय लिटर था हो चुका है सरसो तेल उसी प्रकार डीजल में आज 5 रुपय की विर्धी हो चुकी है जिस प्रकार भारत को इन्होंने कहा था कि हम सौतंत्र भारत बनाएंगे और हर चीज का मुल में कमी करेंगे लेकिन यहां पे तो विर्धी पे विर्धी की जा रही है आम जनताओं पे परहार परहार किया जा रहा है बिरोजगारी चरम सीमा पर है लोगों के पास रोजगार नहीं है लेकिन कोई देखने वाला नहीं कोई बोलने वाला नहीं जो आवाज उठाता है उसके खिलाब इन लोग मुकदमा दायर कर देते हैं मुकदमा दायर करके जेल भेजने का काम लेकिन आम जनता परेशान हैं जाएं तो कहा जाएं कहें तो किसे कहें इस प्रकार सरकार की जो ये रनिती है देश को खोकला करने की और हमारे आम आदमियों पे जो परहार किया जा रहा है ये अमानने है इसके खिलाप हम जम कर परदर्शन करेंगे आज हम लोगों ने सरक जम करके परदर्शन किया है पदियातरा कुछ दूर चल जिलाद ध्यक्ष कटिहार जिलाद ध्यक्ष कटिहार जिलाद ध्यक्ष कटिहार जिलाद ध्यक्ष कटिहार जिलाद ध्यक्ष कर दो जिलाद धट्धर हाँ